पहला तो नमबर एक बस्पा का चुनावन लड़ना और बावसाब डाक्टरों बीटकर जी ने जब ओट का अधिकार दिलाया था पारलियमेंट में तो जब बाहर निकले तो बहुत खुश थे उस समय आचार की प्लानी ने पूछा कि डाक्टरों बीटकर तुम बहुत जो आचार की प्लानिय जी ने कहा कि बस इतनी बात हैं हमारे लोग पैसे वाले हैं हमारे लोगों के पास संसाधन है हमारे लोग मजबूत है हम तुम्हारे वोट को खरिग लेंगे वही हस्त्र हमने देखा गोसी में गाडियों में पैसे ले ले करके सपाई लोग बाढ़ते धिरे हम लोग रात को कंप्लेंड करते रहे तमाम पचासों लोग गर्थाने में बैठाए गए गाडियां पकड़ी गई यह देखने को मिला दूसरा कारण तो यह था तीसरा कारण जो प्रत्यासी का रियक्षन जिसके वज़े से ओट जो है बड़ी संख्या में तितर बितर हुआ एंटी दारा आप क्या सकते हैं हाँ एंटी मतलब वही प्रत्यासी के रियक्षन में अगर इंकी जगा कोई आपी पार्टी का कंडियेट होता हमारी पार्टी का नहीं कोई कंडियेट अस्थानी होता तो उसका रिजल्ट अलग होता जैसे अगर आप देखेंगे मध्य प्र साथ लोग हार गये जीते हुए लोग थे तो वही इस्तिती कंडियेट बदलना चाहिए था हमारा अपना मानना था बीजेपी से एक गलती हुई कि दार्टी अब भाई उनका मानना बड़ी पार्टी है उन्होंने सोच कर समझ करके दिया हम लोगोंने पुरी ताकत से पुर जन्ता ने जतना जो जनादेश दिया है हम लोगों को सिरोधार है हम लोगों की जो कमिया रह गई है उसको हम लोग सुधारेंगे संगटन को ठीक करेंगे आगे हम लोग आप से है उम्रगाजी दिखा जा रहा है कि यो विपच्छ है उनका ये मनना है कि दारा सिंग चोहान बिन्तरी बनने वाले थे और उनकर काज भी मंतरी बनने वाले थे अब शाहिद नब बन पाएं इस पे आपको क्या क्या है आपको नहीं बन पाएंगे? मालिक वो लोग है, बिरोधी पाटी वाले मालिक हैं, तब आपको विश्वास है कि भाई देखे, मैं फिर कह रहा हूं, इंडिये के मालिक, विपक्ष के लोग तो नहीं नहीं, वो लोग मालिक हैं, वो लोग के मर्जी से यहां होगा, यहां हम लोगों की मर्जी से होगा, जो इंडिये में हम सब लोग सामिल हैं, जो इंडिये के मुखिया हैं मानी नरिद मुदी जी, अमी साह जी, जेपी नेटा यह लोग यह लोग न मालिक हैं कि यह लोग मालिक हैं मतलब मंत्री आप बनेंगे धर रखिए दिल थाम के और जो लोग परिशान उनसे भी कहिए कि आपके मादधन से उनसे भी कह रहा हूं कि दिल थाम के बैटों कहीं करे जा न फाट जाए उनसे कोई दिल थाम के बैटों कह साथ परसंट विल्कुल